नमस्कार दोस्तों स्वागतिया अब सबका मेरे इस वीडियो में आज किस वीडियो में हम बात करेंगे इस English is a mandatory thing to get a job in IIT या फिर हम English के बिना भी चौब ले सकते हैं IIT में तो आज किस वीडियो में हम बात करेंगे तो इसका में आपको simple और subtle भाषा में सिरफ यही जवाब दूगा कि हाँ English बहुत ज़्यादा important होती है किसी भी company में काम करने के लिए अगर आपको English आती होगी तो यह आपकी plus points में बहुत ज़्यादा count होता है और अगर आपको नहीं आती तो कई-कई companies में यह negative point में भी count होता है क्योंकि अगर आपको personally यह चीज़ बताओ तो मैंने यह चीज़ें face भी की है कई की companies में मुझे सिरफ rejection इसलिए मिली थी कि मेरे communication skills अच्छे नहीं थे या फिर जिस भी तरह से मैं उनको बता रहा था जिस भी तरह से मैं उस particular topic को explain करना चाहता था मैं वो नहीं कर पा रहा था just because कि मुझे English में इतना ज़्यादा उनको explain करना नहीं आ रहा था तो ऐसी ऐसी rejections भी मुझे देखने को मिली हैं अगर मैं आपको personally बताओ तो जब मैं college में था तो college में मेरा English बोलने का वो flow बिल्कुल भी नहीं होता था flow क्या मुझे बात ही नहीं करने आती थी किसी के साथ even कि जब मैं introduction भी दिया करता था और कोई अगर मेरे सामने ऐसे English में बात कर रहा होता था तो मेरा confidence level एकदम down चला जाता था even कि जो मझे आते भी होती थी चीज़ें वो भी मैं उनको नहीं बता पाता था just because कि मुझे उस time पे English में वो सब चीज़ें convert करना नहीं आता था मैंने आपको जिस तरह से बताया कि मैं टीवी सीरिस देखता था स्राटिंग में मझे टीवी सीरिस समझ में नहीं आई उसके बाद जब देखना शुरू किया तो with time वो सब चीज़ें समझ में आने लग पड़ी लेकिन हां समझ में तो आने लग पड़े तो उस time पे तीन बंदों ने इतने अच्छे फ्लो में बात कि इतने अच्छे फ्लो में वो सब चीजों के वारे में बताया बाकियों को मैं देख रहा था बाकि सबका लेवल मेरे ही जैसा था जो कि अच्छे से वो सब चीज़े नहीं बता रहे थे और इवन कि मैंने भी जब कोई लाइन बोली थी, अब मैं उसके वारे मैं सोच था हूँ, तो मैं यह सोचता हूँ कि मैं क्या ही बोल रहा था उस टाइन पर, लेकिन हाँ, जो भी तीन लोगों की उस टाइम पर सेलेक्शन हुई थी, कि अगर मेरा उस टाइम पर फ्लो अच्छा होता है इंग्लिस में, तो शायद क्या पता, मैं उस टाइम पर वो राउंड क्लियर कर जाता हूँ, क्या पता मैं उस टाइम पर के पियंवज बैटा होता, क्योंकि बहुत ज़्यादा कम्पश्च की दिमांड होती है कि आपको इंग्लिश आनी ही चाहिए लेकिन ऐसा नहीं कह रहा है कि सब भी इंग्लिश की जुरूरत नहीं थी कई एसी ऐसी placements में भी बैटा था यहांपर मैं सिर्फ और सिर्फ हिंदी में ही बात कर रहा था हां ओविस्टी शॉट लिस्ट नहीं हुआ था तो इंदी एंड टीस में हुआ था जहांपर मैं थोड़ा बहुत Englishman को बता पा रहा था क्योंकि जो पहली rejection मिली थी तो उसी के बाद मैंने थोड़ा बहुत English में बात करना शुरू किया थोड़े बहुत lectures देखने शुरू कि English में किस तरह से बोला जाता है क्या क्या चीज़ें elaborate करने की जुरूरत होती है किस तरह से confidence build-up किया जाते तो यह सब चीज़ें मैं सीखने लग पड़ा और finally मेरी TCS में जाकर placement हो होता है कि जब आप एक ऐसी company में जाते जो कि MNC हो multinational company हो वहां पर तो आपको English आना बहुत ही ज्यादा important हो जाता है क्या होता है ना कि जब आप clients से बात करते हो तो ऐसा थो नहीं होता कि client आपके सिरफ और इंडिया में बैटे होंगे जो कि आप से Hindi में भी बात कर सकते हों तो उस purpose के लिए आपको English आनी चाहिए क्योंकि उन लोगों से ही आपको Indian बात करनी है और ऐसा भी नहीं था कि जब मैं TCS में चला गया था मेरा English का flow बहुत अच्छा हुआ गरता था बिल्कुल भी नहीं मुझे तब भी English में बात करने में दिक्कत हुआ गरती थी इवन कि जब mail को लिखना होता था तब भी मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत आया करती था रिमेंबर कि जब मैं पहली बार जब मैं TCS में गया था वहाँ पर मुझे mail लिखने के लिए बोल दिया गया था मुझे mail तक लिखना नहीं आ रहा था CC में किसको रखना BCC में किसको रखन लेकिन अगर आपको नहीं भी आती तब भी आप company में जाकर ये सब चीज़ों के बारे में सीख सकते हो जो प्रॉपर English जानते हो तो उनके साथ बात करने में थोड़ा बहुत आप confidence बढ़ाना शुरू कर सकते हो क्या होताने कि जब आप बात ही नहीं करोगे जब आप try ही नहीं करोगे तो कोई भी आपकी help नहीं करेगा understand आप कर सकते हो कि कोई क्या बोल रहा है आप एवन की proper grammatical mistakes भी निकाल सकते हैं कि वो क्या क्या गलतियां कर रहा है लेकिन क्या होता है जब आप कभी-कभी खुद से बोलते हो तो आप realize करते हो कि यार बोलने में, समझने में और लिखने में बहुत ज़्यादा difference हो जाता है तो जब तक आप शुरू नहीं करते किसी के साथ बात करना English में तब तक आपके ये skill ग्रो नहीं कर सकता और इसमें मैं आपकी गलती भी नहीं कहूँगा क्योंकि आप एक ऐसे महाल में रहे होते हो जहांपर English में बात नहीं करता कोई भी जब आप school में होते हो college में होते हैं तो generally सब लोग ही आपके साथ अपकी native language में ही बात करते हैं मैं अगर अपने case की बात लेकर चलो तो जब मैं school में था वहाँ पर थोड़ा बहुत Hindi में बात किया जाता था लेकिन जो मेरे खास दोस हुआ गरते थे उनके साथ मैं पंजाबी में ही बात किया करता था और even की college में भी जब मैं गया था वहाँ पर भी mostly लोग पंजाब के ही थे तो ज़्यादा बाते पंजाबी में ही हुआ गरती थी तो जब मैं घर भी आता था तो घर में हमारे कभी Hindi या English में बात नहीं हुई जब मैं बात किया करते हैं तो क्या होता था जब मैं बाहर गया दिल्ली में गया तो मुझे थोड़े टाइम के लिए Hindi में बात करने में भी दिक्कत हुआ गरती थी तो मैं समयता था कि यह बोल क्या रहे हैं और किस तरह से मैं अपनी चीजें बता सकता हूं उनको लिख लिया करता था यह सब चीजें मेरे बहुत ही ज़्यादा काम है और कभी-कभी तो मैं आपको यह भी सेनारियो बताओं कि कभी-कभी किसी को reply करना होता था तो मुझे properly ऐस चल रहा था क्योंकि नहीं करनी आती थी इंग्लिश में बात यहां फिर इंग्लिश में लिखना भी प्रॉपर्ली नहीं आता था लेकिन हां विट टाइम में यह सब चीजें सीख गया अब मुझे 4 प्लस एयर का experience हो चुका है अब मुझे इतनी तो इंग्लिश आती है कि मै इंग्लिश में ही मेरा फ्लो रहता है और जितनी जरूरत होती है किसी पर्टिकुलर कंपणी में मुझे उतनी इंग्लिश आती है ऐसा बिलकुल भी नहीं कोँगा कि मैं बहुत ही प्रो हूँ अगर इतना ज़्यादा प्रो होता तो मैं प्रोपर्ली यूट्यूपर भी इं तो मैंने धीरे धीरे वो confidence बढ़ता रहा ऐसा भी नहीं कहा रहा कि मैं बहुत प्रो हो जुका हूं या मुझे बहुत अच्छी English आती है बोलने बिल्कुल भी नहीं अभी भी मैं कभी-कभी शेल शुड्ड विल वुड्ड कैन कुड में confused हो जाता हूं कि कब कौन सा क्या चीज यूज करने हो थी मैं भी अभी भी confused हो जाता हूं और एक और चीज़ बता दूं कि कभी भी अपनी native language को बोलने में बिल्कुल भी ऐसा शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं होती इट्स और native language, आपको इसके लिए proud होना चाहे है चाहे वो हिंदी हो, पंजाब भी हो, तमिल हो थेल हो कोई भी हो आपको इसके लिए proud होना चाहे कि मैं कम से कम कोई ऐसी language भोल सकता हूं जिसके जरीय मैं अपने सारे के सारे views किसी दूसरे बंदे को बता सकता हो तो ये भी चीज़ कहूंगा कि कभी-कभी अगर आपको लगए कि कोई particular चीज़ आप अच्छे से elaborate नहीं करके बता सकते इंटरव्य के दरान तो आप अपनी native language को यूज कर सकते हो वहाँ पर बताने के लिए, हिंदी का यूज कर सकते हो वहाँ पर बताने के लिए ताकि अगला बंदा भी उस चीज़ को understand कर जाए क्योंकि बहुत ज़्यादा केसस में ऐसा मैंने देखा है कि बहुत ज़्यादा लोग ऐसे होते हैं जिनका technical बहुत ज़्यादा अच्छा होता है लेकिन उनको पता नहीं होता है कि उन सब words को किस तरह से बताना है जब मैं उनस को बोला है कि यार तुम अपनी native language में बता सकते हो और कई बार मेरे साथ भी ऐसी चीज़ हुई है कि मुझे किसी ने बोला है कि यार तुम अगर हिंदी में भी comfortable हो तो उसमें भी यह चीज़ करके बता सकते हो क्योंकि अगले बंदे को पता चल जाता है कि यार अगर इस project मे English के इतनी ज़्यादा जरूरत नहीं है और अंदर आने के बाद भी जब तुम company में आ जाओगे तो वहां पर भी आपसे इतना ज़्यादा expectations नहीं की जाएगी English के लेवल पे तब आपसे यह सब चीज़ें हो जाती है तो मैं आपको यही चीज़ काऊंगा as long as कि आपके communication skills अ को प्रॉपर ले topic किस तरह से elaborate करके बता सकते हैं वह स्यादा important होता है तो आपके वीडियो आपके लिए काफी ज़्या informative रही होगी स्टिल अगर आपको कोई वीडियो रहता है तो उसको comment section में जाकर जरूर लिखेगा इसी के साथ आज के लिए बस इतना ही फिर मिलते हैं अ अन्यवाद